तो ये एक कहानी है एक प्यारी से लड़की की आखिर गलती क्या थे उसकी उसकी क्या गलती थी क्या गलती थी आगे थी वो सब में पढ़ाई खेल विचार में 12 की माकशीट में उसके नमबर भी कमाल थे केल के मैदान में कमाए हर बार गोल्ड टैलेंटीड बहुत परस्नालिटी बोल्ड पूरे मोहले में इमेज उसकी प्यारी पापा की लागली जैसे कोई रास दुलारी हाथ में उसके जादू खाना ऐसा बनाती फिर प्यार से परोस कर है सब को वो खिलाती बड़े आया दोस्त का पाटी में था जाना मुश्किल लग रहा था ये सब पापा को बताना की आउंगी लेट ना लेना बिल्कु श्रेस क्वाप थे प्यारे पहनूंगी अच्छी ड्रस बड़ा मुश्किल था उसका पापा को समझाना पापा का ये कहना बेटा घर जल्दी आ जाना पहन कर वो ड्रस निकली गड़ से बाहर खरीदा उसने तौफा थोड़ी दूर जाकर पाटी खतम होते होते होगी थोड़ी लेट पापा मम्मी कर रहे थे घर पे उसका बेट गड़ी में बज रहे थे रात के बारा गड़ से फोन आ रहा था बार बार दो बारा दोस्तों को बोलके बाए चल मैं चलती हूँ होगी बहुत लेक कल तुसे मिलती हूँ अब सुनाता हूँ आगे की में बात क्या होने वाला है बेचारी के साथ लिखते लिखते दिल घबरा रहा है मेरा चार पांच लड़कों ने उससे सड़क पेता गेरा डर के मारे अपनी जान बचा कर भागी फिर भी उनके अंदर की इंसानित न जागी एक हैवान ने उसका हाथ पकड़के खीचा फिर सबने उसके जिसम को बुरी तरह से नोचा क्या रात में एक नारी बाहर में ही निकल सकती क्यों वो आजादी को मैसूस नहीं है कर सकती इंसान के नाम पर तुम एक हैवान हो जो जिसन के चकर में बेज देते इमान हो ये वही नारी शक्ती है जिसने दुनिया को सम्माला है वही नारी शक्ती है जिसने कोक में तुझको पाला है वही नारी शक्ती है जिसका दुनिया में बुलबाला है ये वही नारी शक्ती है जिसने हाथ तुने डाला है नारी है हर गर की रतन जिनमें जस्पा और कुछ करने का चतन मेरी गलती नहीं है गलती सुटर की है इससे करना है हमें खतब ये कहानी है मेरी इसमें छीन ली गई जट मेरी ना कोई कसूर मेरा ना कोई गलती थी मेरी ये कहानी है मेरी ये कहानी है मेरी ना समझे हम ये पहले क्यों अब जरुवत है बदलाब की